नमस्कार मित्रों जै मातादी मातारानी के कृफ़ा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वगत करते हैं मत्रों मनुस्य के जीवन में ग्रोहों के बदलने के अनुसार मनुस्य का जीवन, मनुस्य का सुख, मनुस्य का दुख, मनुस्य के साररी कश्टों सथा, मनुस्य के मांसिक और सुख सांति के प्राप्ति ग्रोहों के अनुसार ही होती है ऐसे में भगवान की गिर्पा मनुस्य के जीवन में प्राप्त करना बहुत अच्छा होता है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय बच्छों, आपके ग्रहों के इस्तितिया कैसी है? आपका समय, दिन्चरिया और आपका स्वास्त कैसा है? धन की इस्तितिया कैसी रहेंगी? बैपार की इस्तितिया कैसी रहेंगी? बैपार, व्यवसाय, करियर और लव लाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली हैं? बगवान स्रीहरी विश्णुजी की पूजा उपासने किस प्रकार से करके धन दौलत की प्राप्ति कर सकते हैं रुपे फैसे में प्रभुत्री कर सकते हैं और आप अपने सभी दुस्मनों को प्राजित कर सकते हैं धन की देवी माता लग्वी जी की पूजा उपास न करके, इस प्रकार से उनको प्रसन न करके, आप अपने घर धन की देवी माता लग्वी जी को बूला सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विश्तार से वीडियो को आखरित दीखेगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें। ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से बिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें। तुमित्रों, ग्रुम के चाल ये इसारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाले समय मिस्रित परणाम दायक रहेगा। कई मामलों में आपको सफलता मिलेंगी। आपके महनत से कारे में सिद्धी के प्राप्ति होंगे। आपके सी धार्मिक क्यात्रा पर जाने की बात मना सकते हैं। लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसो को लेकर जो भी तंगिया चल रही हैं, पैसो को लेकर जो भी आपकी अडचने आ रही हैं, उन सभी से आपको चुटकारा मिलने वाला है भगवान स्रीहरी विस्मुजी की किरपा से आपको एस्वरी की प्राप्ती होगी, धन के छित्र में आपको सफलता मिलेंगी, परिवारवालों का, रिष्टेदारों का और सगे सबंद्यों का आपको सहयूग मिलने वाला है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप अगर संतान सुख से वंचित हैं, बहुत प्रियास करने के बाद भी अगर आपको संतान सुखो की प्राप्ती नहीं हो रही है, तो वह अब प्राप्त होने का इसारा दिख रहा है इस समय सुरी के रासी प्रिवर्तन होने की बज़े से आपके कारिशित्र में मान संमान की प्राप्ती होंगी, घर वाले प्रिवार वाले और समाज वाले आपके इज़त करने वाले हैं, आपके मान शमान में इज़त में बढ़ुत्री होने वाली हैं, दोस्तों के साथ मुल बजबूती के साथ आपका साथ देगा, भागे का साथ उने की बज़ा से कारिश्यत्र में बड़ी सफलता की प्राप्ती होंगी, बिजनस करने वालों को भी सफलता मिलेंगी, निजी जीवन में भी आपका इस चमय पारिवारिक तालमेल बनाने की जरुत रोहेंगी, आप और आपके सही होगी, दोनों आपका पूरा साथ देने वाले हैं, लेकिन निजी जीवन में आपका तनाव रह सकता है, लेकिन ये समय के साथ दूर होने वाला है, मित्रों, सावधान, आगे की बातें रहस्मरी रहेंगी, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और स समझना चाहिए इसलिए आगे की जानकारियों को आप पूरे ही कौर से सुनें चंद्रमा रासी से दूसरे भाव में और आपकी रासी में राहो के उपसे दी आज आपका मान सम्मान दिलवाने बाला है और ये आपके लिए तथा आपके परिवाज के लिए सुब फलतायक रहे आपके मान सम्मन में पर्तिष्टा में वर्दी होंगी मित्रों अगर आप बेरोजगार ही वक हैं कई सालों से कई महीनों से कई दिनों से आप रोजगार की दलास कर रहे हैं या फिर आप अपने स्वेंग का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं तो मित्रों रोजगार की आपके किये गए फ्रियाज तो सारी के सारे फल आज आपको देनी वाले हैं। कुम्ब्रासी वालों रुके वी काम भी आज आपके पूरे हो सकते हैं। जिसे की आपको कुछ्षिया मिलेंगे। परिवार के बुद्रुकों के साथ आसिरवाद लेकर कारे को करने का पूरा करें। आपके सभी रुके पढ़े कारे की पूरे होंगे। पत्रों अगर आप आज घर से बाहर जा रहे हैं अगर आप घर से बाहर किसी भी काम को करने के लिए जा रहे हैं तो आज के दिन आप सभी देवी देवताओं को परणाम करके देवताओं को परणाम करके और अपने सारे पुरवजों को याद करके वो फरनाम करके घर से बाहर निकलें आपके सारे कारे पूरे होंगे और आरही सारी के सारी बाधाएं आपके जीवन में दूर होने वाली हैं कारिशत्र में भी आपको सौफलता मिलने वाला है आर्थी तौर पर आज का दिन मजबूती के साथ रहने वाला है आप रुके वे कारे को भी पूरा होता हुआ आज देख सकोगे जिससे कि आपको कुछी के प्राप्ती होंगे प्रिवार के वुदर्गों के असरवाद से कारे पूरे होंगे आज आपका भाग्य और आपका नसीब दोनों साथ दिन निबाला है इसलिए अगर आप प्रोपर्टी डिलर है और कहीं निवेश करने का प्लान बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह प्लान को पूरा कर सकते हैं और आप कहीं भी निवेश करने से पहले अच्छे से जानकार व्यक्तियों से सलह लेकर ही कारो को करने की कुछिस करें ग्रहों के सितियां आपके भागी को बदलेंगी और बिजनस में भी आपको लाव की प्राप्ती होंगी लेकिन बेवज़ा बाद भी बाद में ना पड़ें बेवज़ा नए सत्रू को बनाने की कुछिस न करें बेवज़ा किसी के साथ बगज़ग या वेफजूल की बातों में अपना दिन जाया ना करें आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवज़ा आपके सत्रू पैदा होंगे जिससे की आपके सिताएं बढ़ेंगी इसलिए आपको साफधान रहने की जुरत होंगी आज आपके माता की स्वास्त में परिवरतन हो सकता है माता पिता के स्वास्त काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी विमारे से ग्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको चुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्त में पहरे से काफी जादा सुधार देखने को मिलेगा आज आपके सेहत काफी अच्छी रहेंगे आज लेकिन ही काम जरूर आपको करना होगा आज आप गो माता को हर अचारा और आप रोटी जरूर खिलाएं आपके सभी विगड़े कारी बनेंगे कारिशत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ती होंगी जीवन साती के सहयोग से आप नई फ्रूपटी में निवेस कर सकते हैं आज रासी के स्वामी द्वादस भाव में रहेंगे जिसके कारण खर्शों में तीजी आएगी और मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है लेकिन ग्रहों के सुबस्योग की वज़े से कारण आपका भागवी आपको सात देने वाला है और पिछले कई दिनों से जो काम रूक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे आज आपके प्राक्रम अबड़ोत्री होंगे कोट का चहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी जिससे आपका मन काफि प्रसंद रहेगा मित्रों अगर आप किसी भी काम को लेकर कोट का चहरी में काफी लंबे समय से फसे हुए थे काफी लंबे समय से आप किसी योजना को बना कर कार्य तो कर रहे थे लेकिन आपका किसी कारण से वो योजना सफलना हो रहा था तो उन सभी योजनाव को पूरा कर पाने में आज आपका पिजादा सफल रहोगे कारिशत्र को लेकर भी आपके मन में अलग-अलग प्रसन अलग-अलग सवाल उठते रहेंगे उन सभी कारे को पूरा कर सकोगे जो भी आज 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 आ आपके कारिशित्र में काफी लाव होनी वाला है। बैपार व्यवसाय और करियर को लिकर भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी। विवाहितों के लिए भी आज का दिन बहत्रिन प्रस्ताव मिलेंगे। और यह प्रस्ताव आपके जीवन में सकल और सूरत सावित होगा। प्रियास करें। दान देने से आपके सभस्त प्रकार के समस्याओं से आपको जुपकारा मिलेगा। और जिसे की आपका नाम बहती फैलने वाला है। नाम आपका गूंजने वाला है। और कारे को लेकर भी आपके सारे समन्दे भी काफे प्रसन्न होंगे। मित्रों आज आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी छटे भाव में सनी और वरस्पती के साथ होंगे। तथा चेंद्रमा एकादस भाव में रहेंगे। जिसकी वज़ा से आप कठिन प्रस्थितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे। और विरोधियों का पसीना भी आप छुड़वाने वाले हैं। आपका अधिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जै माता दी।